सो गाइस, आज की इस वीडियो में सीखेंगे cp plus dvr में आप कैसे नया यूजर क्रिएट करते हैं और कैसे सिंगल कैमरे की अथॉरिटी देते हैं। तो चलिए शुरू करते हैं। शुरू करने से पहले अगर आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लें। तो चलते हैं अपनी स्क्रीन पे। सो गाइस, यहाँ पे स्क्रीन पे आ चुके हैं। राइट क्लिक करेंगे, मेन मेन्यू जाएंगे, उसके बाद हम यहाँ पे सेटिंग देखेंगे। सेटिंग वाला ऑप्शन, इस पर क्लिक कर लेंगे और हमें जाना है अकाउंट में। तो अकाउंट सेक्शन में आ चुके हैं। यहाँ पे आपको एक नया यूजर बनाना है। आप पासवर्ड भी मॉडिफाई कर सकते हैं। न्यू यहाँ पे यूजर बनाना तो ऐड यूजर पे जाएंगे और यहाँ पे हम यूजर नेम में कोई भी नाम डाल देंगे एडमिन को छोड़ करके, क्योंकि एडमिन जो है ऑलरेडी बना हुआ है। यहाँ पे हम पासवर्ड डालेंगे फटाफट। सो दोस्तों, अगर आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लें। यहाँ पे हमने पासवर्ड क्रिएट कर लिया और यहाँ पे हम मेमो में कोई भी हम ए बी सी या समथिंग कुछ डाल सकते हैं और यहाँ पे हम यहाँ पे टाइप करेंगे और उसके बाद यहाँ पे हम कंफर्म पासवर्ड करेंगे फटाफट। तो पासवर्ड कंफर्म हो जाने के बाद आपको स्ट्रॉन्ग पासवर्ड रखना है। अभी नॉर्मल पासवर्ड मैंने रखा। ये हमारी सारी सेटिंग है, क्या क्या अलाउ करना है इस यूजर को। तो आप चाहे तो ऑल अलाउ कर सकते हैं, नहीं तो कुछ अलाउ आप कर सकते हैं। इसको हमें नहीं देना, सिर्फ हमें कैमरा देना है कस्टमर को। और यहाँ पे हम प्लेबैक में गए तो प्लेबैक भी हमें नहीं देना है। मॉनिटर में गए, कितने कैमरे आपको शो कराने हैं उसके मोबाइल में, तो यहाँ पे आप चूज कर लेंगे। एक कैमरा देना है, दो कैमरा देना है, जो चाहे यहाँ पर आप अलाउ करेंगे उतना ही कैमरा आपको वहाँ पे उसके मोबाइल में आप एक्सेस दे सकते हैं। ओके, तो यहाँ पे हम कर देंगे सेव। सेव करने के बाद यहाँ पे कुछ ऐसा मैसेज आएगा पॉपअप का। तो ये जो हमारा पासवर्ड है जो है स्ट्रॉन्ग पासवर्ड नहीं बना हुआ, तो इसको हमें स्ट्रॉन्ग पासवर्ड बनाना पड़ेगा। आपका जो वीक पासवर्ड यहाँ पर कंफर्म नहीं करने देगा, सेटिंग को सेव नहीं करने देगा। तो यहाँ पे आपको स्ट्रॉन्ग पासवर्ड बनाना है, कैपिटल लेटर और आपको न्यूमरिक अल्फ़ाबेट मिक्स करके बनाने पड़ेंगे। तो यहाँ पे हम पासवर्ड बना दे रहे हैं C C T V at the rate one two three. तो यहाँ पे कंफर्म करेंगे पासवर्ड को। तो यहाँ पे पासवर्ड हम कंफर्म कर ले रहे हैं। उसके बाद फिर से हम यहाँ पे सेव पे क्लिक करेंगे तो हम यहाँ पे ओके कर देंगे। सक्सेसफुली अपडेट हो गया है और हम यहाँ बैक जाएंगे। उसके बाद हम आ जा रहे हैं यहाँ पे जहाँ से ऑनलाइन आप देखते हैं इंस्टा ऑन क्लाउड पे। तो यहाँ पे हमारा जो है डी वी आर ऑनलाइन है। आप चलते हैं अपने मोबाइल फ़ोन में। तो मोबाइल फ़ोन में आ चुके हैं और हम यहाँ पे इसका जो एप्लीकेशन होता है जी सी मूव जो एंड्रॉयड के लिए होता है उसको हम ओपन करेंगे। प्लस पे क्लिक करेंगे, कॉर्नर पे ओके करेंगे। यहाँ पे वायर्ड डिवाइस है तो वायर्ड सेलेक्ट करके नेक्स्ट कर देंगे। इंस्टा ऑन पे हमें ऐड करना है तो इंस्टा ऑन, और यहाँ पे नाम दे देना है जैसे घर या ऑफिस या स्कूल, जो भी जहाँ भी आपका कैमरा इंस्टॉल है उसका नाम देंगे। यहाँ पे क्लिक करेंगे सीरियल नंबर पे, ये स्कैन कराएंगे हमें सीरियल नंबर। और यहाँ पे जो यूज़र नेम है, यूज़र नेम की जगह पे जो मैंने अपना नया यूज़र नेम बनाया था वहाँ पे वो यूज़र नेम यहाँ पे फिल करेंगे और यहाँ पे जो नया पासवर्ड बनाया था वो पासवर्ड यहाँ पे डाल करके हम यहाँ पे नीचे देखेंगे लाइव व्यू, लाइव व्यू का एक ऑप्शन आ रहा, तो यहाँ पे हम कर ले रहे हैं मेन और उसके बाद स्टार लाइव प्रीव्यू पे क्लिक कर लेंगे। इससे ये होगा कि जो हमारे जो कैमरे लाइव होंगे तो क्वालिटी इनकी एच डी में रहेगी। तो यहाँ पे देखिए कैमरे हमारे आ नहीं रहे हैं कैमरा, लेकिन हमारा D V are online हो गया है। ये अथॉरिटी नहीं है इन कैमरों को, तो ये कैमरे नहीं शो होंगे। जो लास्ट वाला कैमरा मैंने ऐड किया था, जो हमने अलाउ किया था, वो कैमरा यहाँ पे आपको दिख जाएगा स्क्रॉल डाउन करेंगे तो। और यहाँ पे हम देख पा रहे हैं जैसा कि तो हमारे कैमरे यहाँ पे चल चुके हैं। I hope कि वीडियो आपको इन्फॉर्मेटिव लगा होगा। अगर ये वीडियो आपको इन्फॉर्मेटिव लगा तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, साथ में नोटिफिकेशन वाला बेल जरूर दबाइए। ऐसे ही इन्फॉर्मेटिव वीडियो इस चैनल पे आपको मिलते रहेंगे, तो बेल आइकन दबाना ना भूलें। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।